दोस्तों, डंका पति श्री नरेंद्र मोदी जी का डंका जो है वो पूरी दुनिया में बज रहा है। ये तो गोदी मीडिया बताता हुआ दिखाई दे रहा है कि इतना जबरदस्त तरीके से देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का डंका बज रहा है कि वो जिस भी देश को आंख दिखाते हैं वो थर-थर कांपने लगता है, और जिस भी देश को देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी एक टांग पर खड़ा होने के लिए बोल दे, वो देश तुरंत एक टांग पर खड़ा हो जाएगा। और जैसा देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी कहेंगे वो उसी हिसाब से अपने आप को ढालने की कोशिश करेगा। यही तस्वीरें मीडिया के जरिए जो है दिखाई जा रही हैं और यही तस्वीरें जो हैं लगातार बताने की कोशिश की जा रही हैं कि कैसे देश के प्रधानमंत्री का दबदबा दूसरे देशों में बज रहा है। पर इसकी हकीकत कुछ और है जो अब धीरे-धीरे करके सामने आ रही है। अमेरिकी दौरे के दौरान क्या कुछ हुआ वो तस्वीरें दुनिया के सामने हैं। तो वहीं कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो को कड़े शब्दों में भारत सरकार द्वारा फटकार लगाई गई और खालिस्तानी समर्थक होने का उनके ऊपर आरोप लगाया गया और उसी आरोप का जवाब देते हुए आईना दिखाने का काम कनाडा के प्रधानमंत्री ने देश की हुकूमत श्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार को किया है और कड़े शब्दों में बताया है कि भारत सरकार जो कदम उठा रही है वो दरअसल गलत कदम उठा रही है, इसका जवाब भारत सरकार को देना पड़ेगा। तो अब आप ये सोचिए कि कनाडा के प्रधानमंत्री देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की हुकूमत से सवाल पूछ रहे हैं, जहां देश के प्रधानमंत्री अगर किसी को लाल आंखें दिखा दे तो वो देश डर कर थर-थर कांपने लगता था। और जस्टिन ट्रूडो ने किस तरीके से अपने ऊपर लगे आरोपों का जवाब केंद्र की मोदी सरकार को दिया है, एक बार इस पर नजर डालते हैं। दोस्तों, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने भारत के इन आरोपों को गलत बताया है कि उनकी सरकार आतंकवाद पर नरम रुख अपना रही है। अपनी सरकार का बचाव करते हुए ट्रूडो ने साफ तौर पर कहा कि कनाडा में अलग-अलग विचारधारा वाले लोग रहते हैं और यहां हर किसी को अपनी बात कहने का हक है। कनाडाई प्रधानमंत्री के मुताबिक उनकी सरकार आतंकवाद को लेकर बेहद गंभीर है और यह सोच गलत है कि खालिस्तानी समर्थकों को लेकर उसका रवैया लचीला है। पिछले महीने भारत के विदेश मंत्री जयशंकर ने कनाडा की सरकार पर आरोप लगाया था कि वो वोट बैंक की सियासत की वजह से खालिस्तानी समर्थकों पर एक्शन नहीं लेती। ओटावा में मीडिया से बातचीत के दौरान ट्रूडो से खालिस्तानी समर्थकों की हरकतों और भारत के आरोपों पर सवाल पूछा।
इनके जवाब में उन्होंने कहा कि हमने हमेशा आतंकवाद के खिलाफ सख्त एक्शन लिया है और आगे भी ऐसा ही करेंगे। हाल ही में कनाडाई शहर ब्रैम्पटन में खालिस्तान समर्थकों ने एक रैली निकाली थी। इसमें एक झांकी शामिल थी। इसमें पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या को पुतले के जरिए दिखाया गया था। जस्टिन से सवाल इस घटना के बारे में हुए। उनसे पूछा गया, भारत का आरोप है कि कनाडा में खालिस्तानी समर्थकों को छूट दी जा रही है। इस पर जस्टिन ने कहा कि ये आरोप भारत सरकार का गलत है। हम हिंसा और हिंसा की धमकियों को लेकर कार्रवाई करते हैं। आतंकवाद को यहां बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। कनाडा बहुत विविधताओं वाला देश है और यहां फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन यानी अभिव्यक्ति की आजादी भी है, लेकिन यह भी साफ है कि आतंकवाद को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पिछले महीने मीडिया से बातचीत में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कनाडा में खालिस्तानी समर्थकों की एक्टिविटी पर सख्त रवैया अपनाया था। उन्होंने ये साफ तौर पर कहा था कि कनाडा में खालिस्तानियों की हरकतें इसलिए बढ़ रही हैं क्योंकि वो वोट बैंक की सियासत का हिस्सा बन चुके हैं। इसके बाद जब कनाडा में भारत के डिप्लोमेट्स पर हमलों की धमकियों पर पोस्टर्स का मामला सामने आया तो विदेश मंत्रालय ने ये कनाडाई डिप्लोमेट को तलब किया और उन्हें डिमर्शी यानी कि नाराजगी जाहिर की और एक लेटर सौंप दिया। इसके बाद कनाडा का विदेश मंत्रालय एक्टिव हुआ और मंगलवार को कनाडा की फॉरेन मिनिस्टर मेलिन जोली ने कहा कि हम भी वियना कन्वेंशन का हिस्सा हैं, लिहाजा भारत के डिप्लोमेट्स की सिक्योरिटी के मामले को बहुत गंभीरता से लिया जा रहा है। इसके बाद ऑस्ट्रेलियाई विदेश मंत्रालय की तरफ से भी बिल्कुल सही करार दिया। जोली ने आगे कहा कि हमारी सरकार भारत से लगातार बातचीत कर रही है। हमें जानकारी है कि भारत के खिलाफ कुछ ऑनलाइन एक्टिविटी चल रही है और ये 8 जुलाई के इवेंट से जुड़ी हुई है। कुछ लोगों की हरकतों को पूरी कम्युनिटी की आइडियोलॉजी नहीं समझा जाना चाहिए। कनाडा में जारी खालिस्तानी समर्थकों की हरकतों पर भारतीय विदेश मंत्रालय और खुद फॉरेन मिनिस्ट्री करीबी से नजर रखी हुई है। सोमवार को उन्होंने कहा था कि अमेरिका, कनाडा, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया में इस तरह की विचारधारा मौजूद है। हमने इन सभी देशों को खालिस्तानी समर्थकों के बारे में विस्तार से जानकारी दी है और एक्शन लेने को कहा है। हमने इन देशों को बता दिया है कि अगर खालिस्तानी समर्थकों की हरकतें इसी तरह जारी रही तो इससे हमारे आपसी संबंधों पर असर पड़ सकता है। कनाडा में खालिस्तान की हरकतें वहां की वोट बैंक पॉलिटिक्स से जुड़ी हुई हैं। पिछले महीने यानी जून में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी से जुड़ा एक video सोशल मीडिया पर viral हुआ।
जहां कनाडा के ब्रैम्पटन शहर में इंदिरा गांधी से हत्या से जुड़ी झांकी निकाली गई। इसमें दो सिख गनमैनों को भारत की पूर्व प्रधानमंत्री को गोली मारते दिखाया गया। झांकी में ऑपरेशन ब्लू स्टार उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों के बैनर भी थे। करीब पांच किलोमीटर लंबे नगर कीर्तन में ये झांकी दिखाई गई थी। छह जून को ऑपरेशन ब्लू स्टार की उनचालीसवीं बरसी पर इसी झांकी की फोटो video पोस्ट किए गए। इसके बाद भारत में कनाडा में हाई कमिश्नर कैमरामैन मैके ने सोशल मीडिया पर कहा था, एक प्रोग्राम में हुई इस हरकत से मैं बेहद हैरान हूं। इसमें भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या का जश्न मनाया गया। नफरत या हिंसा के लिए कनाडा में कोई जगह नहीं है, हम इसकी निंदा करते हैं। वारिस पंजाब दे के प्रमुख अमृतपाल सिंह की फरारी के दौरान कनाडा में खालिस्तानी समर्थकों ने भारतीय एम्बेसी में लगा तिरंगा उतार दिया था, उसके स्थान पर खालिस्तानी झंडा फहरा दिया था। कनाडा की धरती पर खालिस्तानी समर्थकों की ऐसी हरकत पर भारत ने कड़ा ऐतराज जताया था और कनाडा के राजदूतों को भी तलब कर दिया था। कनाडा में इंदिरा गांधी की हत्याकांड की झांकी पर प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की चुप्पी पर भी लोगों ने गंभीर सवाल उठाए थे। इनका कहना था कि ट्रूडो की सरकार एनडीपी का समर्थन करती है, इस पार्टी में बहुत सारे खालिस्तानी समर्थक मौजूद हैं। सरकार के समर्थन के कारण ही ट्रूडो कुछ नहीं बोल पा रहे हैं और ना ही खालिस्तानी समर्थकों के खिलाफ कोई एक्शन ले रहे हैं। खालिस्तानी समर्थकों ने जो पोस्टर जारी किया है उसके ऊपर कनाडा के ओटावा में भारतीय दूतावास के हाई कमिश्नर संजीव कुमार वर्मा और टोरंटो में कॉन्सुलेट जनरल अपूर्वा श्रीवास्तव का फोटो लगाया गया था। फोटो के साथ ही पोस्टर पर लिखा है, किलर्स इन टोरंटो। हालांकि खालिस्तानियों की इस हरकत का कनाडा में ही सिखों ने भी जमकर विरोध शुरू कर दिया। भारतीय सेना के retired major general Dhruv Singh Katoch ने पिछले दिनों कहा था कि खालिस्तान के लिए सबसे ज्यादा फंड कनाडा और ब्रिटेन से आता है। पिछले साल से खालिस्तान समर्थकों के ऑर्गेनाइजेशन सिख फॉर जस्टिस ने कई देशों में खालिस्तान के समर्थन में जनमत संग्रह कराया था। कनाडा में 18 सितंबर को कनाडा को यह जनमत संग्रह कार्य गया, गया, किया गया था। इसमें पूछा गया था कि क्या भारत से अलग खालिस्तान देश चाहते हैं। भारतीय दूतावास ने कनाडा विदेश मंत्रालय से शिकायत करते हुए जनमत संग्रह कराए जाने का विरोध किया। हालांकि कनाडा ने विचार रखने की आजादी बताकर इस कार्यक्रम पर बैन लगाने से इनकार कर दिया था। कार्यक्रम के ठीक बाद भारत सरकार ने कनाडा में रहने वाले भारतीय लोगों के लिए सतर्कता बरतने के लिए अलर्ट जारी कर दिया था। 22 सितंबर 2022 को भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने इसका विरोध किया था। उन्होंने ये कट्टरपंथी समूहों की देश तोड़ने की एक साजिश करार दिया।
पिछले महीने भी इसी तरीके से घटनाओं को लगातार अंजाम दिया जा रहा है। जहां कनाडा सरकार पर मोदी हुकूमत बरसती हुई दिखाई दी तो उसका पलटवार भी कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की तरफ से कर दिया गया है। अब डंका जो बज रहा था, वो लाल आंखें जो दिखाई जा रही थी, उन लाल आंखों का कितना असर कनाडा पर हुआ है, ये तस्वीर भी लोगों के सामने है। हर एक तस्वीर आपके साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।